नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Dabangg Lawyer यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका हर्षवर्धन भैया देशमुख और आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों राइट ऑफ प्री ऑडियंस, जो कि सेक्शन 23 में हमको देखने को मिलता है under the Advocates Act of 1961। ये सेक्शन क्या एक्सप्लेन करता है? Who has the right to pre audience in court. अब ये क्या है भाई, right to pre audience in court का मतलब क्या है? Meaning they get to speak और present their case before others. मतलब कौन पहले क्या करेगा, केस को प्रेजेंट करेगा, कौन पहले स्पीक करेगा, बोलेगा इन कोर्ट, कौन बोलेगा, कौन अपना केस सबसे पहले प्रेजेंट करेगा। समझ रहे हो कि they get to speak और present their case before others. किसी और एडवोकेट से पहले उनको क्या मिलेगा, राइट मिलेगा कि वो क्या कर सके, अपना केस, अपने केस को प्रेजेंट कर सके, अपने या फिर अपने आर्गुमेंट्स रख सके। It establish it establishes hierarchy. तो ये सेक्शन क्या करता है, एक हायरार्की को जन्म देता है। जैसे कि सबसे पहले कौन आएगा, अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया। सबसे पहला कौन होगा, अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया। ये सबसे बड़ा बोल सकते हैं या has the highest right to pre audience, सबसे ज़्यादा मतलब हाईएस्ट राइट क्या बोल सकते हैं, highest right to pre audience among all advocates. समझ रहे हो, ये सबसे बड़े एडवोकेट होते हैं या सबसे बड़ी लीगल पोजीशन बोल सकते हो। This means they have the first opportunity to speak in the court. उनको क्या है, first opportunity to speak in the court. उसके बाद है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया, क्या है फिर है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया, और उनके नीचे कौन है, मतलब एक हायरार्की है, एक ऐसा बोल सकते हैं कि एक पिरामिड बोल सकते हो हम कि सबसे ऊपर ये होगा और फिर उन, उनके नीचे ये, ऐसा सेम सेम चीज़ है। सबसे पहला होगा अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया, उनके पास सबसे पहली पावर होगी या सबसे ज़्यादा पावर की राइट राइट होगा, सबसे ज़्यादा राइट होगा बोलने का, या first opportunity to speak in court बोल सकते हैं। तो सबसे पहले आता है अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया, फिर है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया, फिर है additional solicitor general of India अगर हो तो, फिर second additional solicitor general of India if applicable, मतलब अगर हो तो, इन शॉर्ट। फिर है एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट, फिर स्टेट के बारे में आता है, फिर state advocate general of state, समझ रहे हो। फिर एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट के बाद अब एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट अलग अलग स्टेट है, तो अलग अलग एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट हो सकते हैं, तो उनमें से भी कौन पहले बोलेगा, तो वो बेस किस पर होगा, अमोंग देयर सीनियरिटी पर बेस्ड होगा। मतलब the advocate general of state has higher right to pre audience than other advocates, but their order of pre audience among advocate generals depends on their seniority. मतलब अगर कोई दूसरा एडवोकेट जनरल है किसी और स्टेट का, और जैसे कि मैं महाराष्ट्र से हूँ, महाराष्ट्र से हूँ, अगर एडवोकेट जनरल ऑफ महाराष्ट्र है या एडवोकेट जनरल जनरल ऑफ किसी और स्टेट का है, अगर उसमें और उन दोनों में अगर कोई सीनियर है तो सीनियर को क्या मिलेगी, राइट मिलेगा वो समझ रहे हो? मतलब जो ज़्यादा, जिसकी ज़्यादा एज उसको ज़्यादा पावर या ज़्यादा राइट। <laughs> फिर आते हैं एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट के बाद है अमंग अदर Advocates, फिर सीनियर Advocates होते हैं एंड अदर Advocates होते हैं। तो senior Advocates have next right to pre audience after this designated legal officers, and other Advocates मतलब क्या आम जनता। <laughs> फिर होती है आम जनता, आम, आम Advocates. तो एक छोटा सा पॉइंट है, आसान सा पॉइंट है। और नेक्स्ट पॉइंट होगा qualification for admission of a person as Advocate on state rule, जो कि सेक्शन 24 में देखने को मिलता है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। लिंक्स जाके चेक करना, डिस्क्रिप्शन में दी है बहुत सारी। कोई इशू है, डाउट है तो डीएम कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो। At the rate Dabangg Lawyer Instagram page है मेरा। और फिर देखो क्या करना है आपको। और PDF notes at the rate Dabangg Lawyer Telegram channel है, लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन में है, आपको जाकर PDF नोट मिल जाएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।